बानो कहती थी कि औरत की मोहब्बत से नहीं नफ़रत से डरो। जब वो ख़ास से आम कर दे तो दी हुई दुआएं भी वापस छीन लेती है। और ये वाकई सच है। मैंने कई औरतों को पत्थर होते देखा है। जब इनका ज़ब्त टूटता है तो फिर इनके सामने कट के मर भी जाएं तो पलकें उठाकर देखती तक नहीं। औरत से मोहब्बत करना एक जबलत है, इसे खुश रखना एक फ़न है और इसको हमेशा महफूज रखना मर्दानगी है। अगर कोई आपसे मोहब्बत लेने आए तो इसे मोहब्बत देना, मोहब्बत सिखाने मत लग जाना। जो लड़कियां मेका बसाती हैं वो कभी अपना घर नहीं बसाती। बेहतरीन हमसफ़र की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि वो आपसे इख्तलाफ़ और नाराज़गी के बावजूद भी आपका ख़याल रखना और फ़िक्र करना नहीं छोड़ता। जिसे छोड़ दिया है इसे फिर मुकम्मल छोड़ दें। बुरा भला ना कहें, इल्ज़ाम ना दें, खामोशी इख्तियार कर लें। बेपनाह चाहत के बावजूद भी कोई आपका नहीं बना तो जान लें मोहब्बत इसका मसला है ही नहीं। रोकना तो दूर, सवाल भी मत पूछें कि वो दूर क्यों हुआ। आज़ाद कर दें इसे, अपना साया भी मयस्सर ना होने दें, इतनी सज़ा बहुत है। मायूस होना छोड़ें क्योंकि जो दरवाज़े ज़मीन वालों की साजिशों से बंद होते हैं ना, इनसे भी बड़े दरवाज़े अल्लाह पाक के फ़ज़ल से खुल जाते हैं। अगर बग़ैर डिग्री के इस दुनिया में कोई डॉक्टर कामयाब है तो वो माँ है। कम बोलने वाला लड़का और ज़्यादा बोलने वाली लड़की एक मुकम्मल जोड़ी होती है। पसंद को छोड़ना बहुत मुश्किल होता है और नापसंद को कबूल करना इससे भी ज़्यादा मुश्किल है, और ये कर जाना अल्लाह के बड़े शुक्र का मकाम है। रिश्ता तोड़ना बहुत आसान है, असल समझदारी ये है कि कुछ भी हो जाए दरगुज़र करके मोहब्बत को कायम रखा जाए, वरना रिश्ता ख़त्म करने का पछतावा आपको ज़िंदगी भर सुकून लेने नहीं देगा। अपने ख़िलाफ़ बातें सुनकर हौसला ना हारो, शोर खिलाड़ी नहीं तमाशाई करते हैं। लोग कहते हैं किरदार पर बात आ जाए तो सफाई देना ज़रूरी हो जाती है, मगर मैं कहती हूँ किरदार पर बात आ जाए तो बात ही ख़त्म हो जाती है। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन जब इज़्ज़त व लिहाज़ ख़त्म हो जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। इंसान जिस शख्स के लिए दिल से मुखलिस हो वो इसको दुख देता है। लोग अच्छी सीरत की बजाय अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं।
जो मर्द आपके लिए रो पड़े, बस वो मोहब्बत की इंतहा है। इससे ज़्यादा कोई और आपको नहीं चाह सकता। एक दिन तुम पीछे मुड़कर देखोगे, जिन चीज़ों के लिए तुम फ़िक्रमंद थे वो तो बहुत छोटी थी और तुम बहुत बड़ा समझते रहे। रिश्ते और शीशे में एक खूबी सांझी है कि ये अंदर ही अंदर अपने ही तनाव और बोझ से टूट जाता है। बहुत सी बातें अनकही रहने दें। मोहब्बत एक ऐसा जज़्बा है जो किसी अमल से वाबस्ता नहीं होता। अच्छाई बुराई, कमी बेशी, ऊंच नीच, मोहब्बत के सामने सब बातें बेकार हैं। इस साइंसी दौर में भी इंसान इसरार से मोहब्बत करता है। अनदेखी, अनचाही, अनसमझी मंज़िलें इसे अपनी तरफ खींचती हैं। खुदा पर यकीन रखना, कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसकी आस नहीं होती। बंद आँखों से नज़र आने वाले वो लोग होते हैं जो दिल के इस कोने में बसते हैं जहाँ से मोहब्बत जन्म लेती है। लोगों से डरना छोड़ दो, इज़्ज़त अल्लाह ताला देता है, लोग नहीं। इंसान गम की कैफ़ियत से कभी नहीं निकलता, खुशी महज़ थकान उतारने का एक वक्फ़ा है। जो मर्द किसी औरत से सच्ची मोहब्बत करता है वो इसे किसी दूसरे मर्द के लिए कभी नहीं छोड़ता। तमाम रिश्तों में सबसे कमज़ोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और तुम्हारी रूह का है, ना जाने किस वक्त और कहाँ टूट जाए। दुखी दरारें चेहरों से तो ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन इंसान के अंदर उतर कर इसकी एक गोशे को वीरान कर देती हैं जो सिर्फ़ किसी एक इंसान के लिए महसूस होती हैं।